Hello friends, mind booster channel में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। अब एक नई चीज, सफलता के मंत्र। सफलता क्या है, क्यों है और किसके लिए है, यह जानना बहुत ही आवश्यक है। हर व्यक्ति सफलता के पीछे भाग रहा है कि हमें सफल होना है, सपने देखता है, दिन रात उसी के बारे में सोचता है और उसी की तरीके से वह कार्य करना प्रारंभ करता है। लेकिन यह देखा गया है कि बहुत सारे लोगों को सफलता की परिभाषा ही नहीं पता, सफलता के बारे में जानकारी नहीं है। तो एक बात ध्यान रखेंगे, जो आपने लक्ष्य प्राप्त करने की सोचा है कि हमको ये टारगेट अचीव करना है, हमें 95% नंबर प्राप्त करना है, 90% नंबर पाना है, हमें जॉब नीट में जाना है, हमें मेडिकल में जाना है, हमें इंजीनियरिंग में जाना है, हमें चार्टेड अकाउंटेंट बनना है, हमें इंडियन आर्मी ज्वाइन करना है, कहाँ जाना है, यह एक लक्ष्य जीवन का बना होता है। यदि हम उसको पा लेते हैं तो हम क्या कहलाते हैं, सफल कहलाते हैं। तो यह बात ध्यान रहे हमेशा कि सफलता के लिए बहुत सारे जो हैं सूत्र दिए हुए हैं। आज मैं आपको एक एक करके जो है इसके बारे में बताऊंगा कि सफलता के कौन-कौन से सूत्र हैं और उसको किस तरीके से हम अपने जीवन में आत्मसात करेंगे तो हमें बहुत ही लाभ होगा। सबसे पहली बात क्या है, अपना लक्ष्य निर्धारित करें। जो आपका लक्ष्य है, यदि आपका लक्ष्य है कि हमें इंडियन आर्मी ज्वाइन करना है, हमें नीट क्वालिफाई करना है, हमें इंजीनियरिंग क्वालिफाई, इंजीनियरिंग की जो एग्जामिनेशन है वो हमें क्रॉस करना है, तो उसका आप एक मोटा-मोटा पेन से लिख करके अपने स्टडी टेबल के सामने लिख लें क्या मैं अब जो है वो नीट क्वालिफाई करूँगा, मैं आर्मी ज्वाइन करूँगा, मैं सीए बनूंगा, मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनूंगा, मैं बहुत बड़ा, आ, कोडिंग डिकोडिंग करके कुछ ऐप डिज़ाइन करूंगा। ऐसा जो भी लक्ष्य है वो आप जो है निर्धारित करें। मतलब क्या, अपना लक्ष्य स्वयं निर्धारित करें। मम्मी नहीं, पापा नहीं, भैया नहीं, कोई कामयाब व्यक्ति नहीं, आपको खुद अपना लक्ष्य निर्धारित करना है। ठीक है, यह बात ध्यान रखनी चाहिए। नेक्स्ट, अपनी कमजोरी को अपनाएं। बात समझेंगे, जैसे क्या होता है, मान लीजिए हमें क्या है, ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती है मैथमेटिक्स में, हमें अलजेब्रा नहीं आता है, तो हम उससे क्या दूर भागते हैं। दूर नहीं भागना है, हमें उस पर डट करके काम करना है। अपनी कमजोरी को छिपाना नहीं है, अपनी कमजोरी को से दूर नहीं भागना है, बल्कि उसको अपनाना है कि हम कुछ ऐसा करें, कुछ ऐसा सीखें, कुछ अपने सीनियर से सीखें, गुरुजन से सीखें, माता-पिता से सीखें और अपनी कमजोरी को डे बाय डे दूर करें। यह चीज़ हमेशा ध्यान रहनी चाहिए। कमजोरी जब आपकी हटेगी तभी आपको सफलता मिलेगी। नेक्स्ट, इसके बाद जो है तीसरा जो आता है कि खुद पर भरोसा रखें।
हमें कामयाब होना है, हम इतनी मेहनत करेंगे, हम इतना अच्छा पढ़ेंगे, हम अपने माता-पिता के सपनों को साकार करेंगे, हमारे गुरुजन ने, हमारे प्रिंसिपल ने जो हमारा लक्ष्य रखा है, जो हमने लक्ष्य बताया है उनको, उस पर हम दिन प्रतिदिन मेहनत करके डे बाय डे अपने आप को इम्प्रूव करके हम कामयाब होंगे। यह कॉन्फिडेंस जो है, यह जो अपना पर्सनालिटी का सबसे बड़ा अहम हिस्सा होता है कि अपने आप पर भरोसा रखना, टू बी कॉन्फिडेंट हर चीज़ के लिए। हाँ, मैं कर सकता हूँ, मैं इसको पढ़ सकता हूँ, मैं इस सवाल को लगा सकता हूँ, ये कंपटीशन में बीट कर सकता हूँ, इसके लिए जितनी मुझे तैयारी करनी है मैं कर सकता हूँ, तभी जाकर के बात बनती है। यह बात हमेशा ध्यान रखना चाहिए। तो खुद पर भरोसा रखें। देखिए, I want do it, I can do it, I, I want to do it, I how do I do it, I all try to do it, I can do it, I will do it. मतलब क्या है, कामयाबी के जो है रास्ते पर वो बच्चा जो है चढ़ता चला जाएगा, जिसके में ये होगा कि I can do it. जब डू वो कर सकता है तो वो कामयाब भी हो सकता है। नेक्स्ट, इसके बाद चुनौतियों को स्वीकार करें। जब हम तैयारी करते हैं, हम सफलता के लिए प्रयास करते हैं, तो बहुत सारी चुनौती आती है, बहुत सारी समस्याएं आती हैं। उन समस्याओं से घबराना नहीं है। हमेशा अपने माता-पिता को बेस्ट फ्रेंड मानते हुए, अपने टीचर को बेस्ट फ्रेंड मानते हुए उनसे बात को शेयर करना है और उनकी प्रॉब्लम्स को दूर करके उन चुनौतियों को स्वीकार करते हुए भी क्या है, आगे बढ़ना है। क्योंकि जितनी अच्छी सलाह आपके माता-पिता दे देंगे, आपके गुरुजन दे देंगे, उतनी अच्छी सलाह कोई नहीं दे सकता है। क्योंकि वहाँ पर सेल्फ नहीं होता, स्वार्थ नहीं होता, वहाँ पर केवल हो-, एक ही बात होती है कि आपकी कामयाबी सबसे बड़ा अहम हिस्सा रखती है। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को कि चुनौतियों को स्वीकार करना है और उस चुनौतियों में यदि घबराना नहीं है, उस समय माता-पिता अपने गुरुजन की सहायता लेनी है, तब जाकर के बात बनेगी। नेक्स्ट, इसके बाद जो है वह है डर से कभी ना डरें। डर से कभी नहीं डरना कि मान लो हमें डर लगता है कि कहीं मैथमेटिक्स के पेपर में गड़बड़ ना हो जाए, फिजिक्स में कैसे न्यूमेरिकल आ जाएगा तो मैं क्या करूंगा, किस तरीके से हमारे क्वेश्चन यदि न्यूमेरिकल आ गए तो हमारा बेकार हो जाएगा सिस्टम, तो क्या होगा। डरे नहीं, उस पर अमल करें और कॉन्फिडेंट रहेंगे, तभी जाकर क्या होगा। देखिए ये क्या है, खाई है और इसके बीच से क्या है, यह उछाल मार रहा है, उसको डर लग रहा है, लेकिन उसने कामयाबी के लिए अपने आप को समर्पित किया है, डरा नहीं है, उछला है, तो निश्चित है कि वो यहाँ तक पहुँचेगा ही, सफलता मिलेगी ही। यह बात ध्यान रहनी चाहिए। नेक्स्ट, इसके बाद जो है निरंतर प्रयास करते रहें। ऐसा नहीं है कि कामयाबी जो है एक बार में, सफलता एक बार में मिल जाएगी, उसके लिए सतत प्रयास करना पड़ेगा। हर दिन अपने आप को मूल्यांकन करना पड़ेगा कि कल हम कहाँ थे, आज हम कहाँ हैं और कल हम कहाँ तक पहुँचेंगे। जब सतत प्रयास होगा, कंटिन्यूअस में आप जब इस चीज़ को अपने आप से इवेल्युएट करना है, क्योंकि कंपटीशन किसी और से नहीं, किसी चाचा जी के बच्चे से, अपने पड़ोसी से, अपने दोस्त से नहीं, कंपटीशन अपने से होगा और सतत प्रयास करने से होगा, तभी जाकर के सफलता जो होगी वो मिलेगी। नेक्स्ट इसके बाद है एकाग्र, एकाग्रता बनाए रखें। अपने दिमाग में कंसंट्रेशन जो है वो लेवल वो बनाए रखेंगे। इसके लिए मैंने कई टिप्स दिए हुए हैं, अनुलोम विलोम का, ओम ध्वनि का उच्चारण, साथ में जो है पेन को लेकर के एक नज़र देखना जो है, और तब तक देखना जब तक कि आंख से पानी न निकले। ये चीज़ जो है कंसंट्रेशन लेवल को बनाता है। प्राणायाम करने से जो है कंसंट्रेशन बनती है। इन चीज़ को ध्यान रखेंगे और अपने आप को बहुत ही अच्छा जो है प्रॉपर करके देंगे, एकाग्रता बनी रहे और हम कामयाब बने। नेक्स्ट इसके बाद का बिंदु जो है वह है आपका सकारात्मक बने रहे, बी पॉजिटिव। देखिए जीवन में यदि आप पॉजिटिव नहीं हुए, हर चीज़ को सकारात्मक पहलू लेकर के नहीं चलेंगे, आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। सकारात्मक बनना अनिवार्य है। माता पिता भी सिखाते हैं, टीचर सिखाते हैं, प्रिंसिपल सिखाते हैं कि बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव। इसका मतलब क्या है, कहीं पर यदि कोई फेलियर होता है तो भी क्या है, हमें डट करके उसका मुकाबला करना है, सतत प्रयास करना है, जिसके माध्यम से क्या होगा, हम जीतेंगे, अवश्य जीतेंगे, अनिवार्य रूप से जीतेंगे और सफल होकर के दिखाएंगे। क्यों, कैसे होगा? जब सकारात्मक आप बन करके बने रहेंगे और उसी हिसाब से तैयारी करते रहेंगे। नेक्स्ट इसके बाद है आलस से दूर। आजकल का जो जीवन चल रहा है वो मोबाइल युग का जीवन चल रहा है। दिन रात जो है बच्चे हैं मोबाइल पर, साइट्स पे लगे हुए हैं, उससे हटे। यदि आपको कुछ पढ़ना है, कुछ रीड करना है, आप यूट्यूब पे यदि आइए, आपको एक से एक एडुकेटर मिलेगा, एक से एक पढ़ाने वाला मिलेगा, एक से एक आपको मोटिवेट करने वाला मिलेगा। उनकी बातों को सुनिए, उसको अमल कीजिए। सुनना बड़ा अच्छा लगता है, लोग भी कहते हैं dr Surya Prakash बहुत अच्छा समझाते हैं, लेकिन उसको समझ करके उसको जीवन में अमल करना यह बहुत जरूरी है, तभी सफलता प्राप्त होगी। सुनना, सुन करके मुरारी बापू की कथा सुन लिए, बहुत अच्छा लगा, बढ़िया रहा, पाँच सात मिनट की video चली, लेकिन उससे हमने कितना सीखा, कितना लर्न किया, यह चीज़ अनिवार्य होती है। यदि आपकी जीवन शैली बदलती है, आपका अपना ढंग बदलता है, आप पढ़ने की स्टाइल बदलती है, तब आप समझेंगे कि हाँ, हमें इस मोटिवेशनल video से कुछ न कुछ लाभ हुआ है। और आलस्य तो बिल्कुल छोड़ देना है। प्रातःकाल जगिए, व्यायाम कीजिए, अच्छा नाश्ता कीजिए, नहा धोकर फ्रेश होकर के स्कूल जाइए और फिर उसके बाद कंपटीशन की तैयारी हो, चाहे अपनी रेगुलर पढ़ाई हो, उसकी तैयारी करिएगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा। आलस्य को तो हर समय त्याग देना है। आलस्य कैसे अच्छा होगा? जब आपको अच्छा फूड मिलेगा, विटामिन युक्त खाना मिलेगा, खनिज युक्त खाना मिलेगा और अच्छा प्रॉपर मिल्क जो है आप लेंगे, तभी जाकर के क्या है मेंटेन होगा। तो शरीर को स्वस्थ रखना है और साथ में मन को स्वस्थ रखना है तो निश्चित है कि आलस्य भी दूर होगा और आप कामयाबी के शिखर पर पहुंचेंगे, अनिवार्य रूप से पहुंचेंगे। नेक्स्ट इसके बाद है आपको मंजिल मिलने तक रुके नहीं।
This is the last point कि आप सतत प्रयास करते रहिए, मंजिल जब तक न मिले रुकिए मत, कंटिन्यूएशन में लगे रहिए, लगे रहिए, लगे रहिए, एक दिन आपको सफलता मिलेगी। बेटा यहाँ एक बात बताना चाहूँगा, थॉमस अल्वा एडिसन ने जब बल्ब का निर्माण किया था उससे पहले उसने 2000 बार एक्सपेरिमेंट किया था, माने 1999 बार उसने एक्सपेरिमेंट किया था और फेलियर हुआ था, तब जाकर के बल्ब का आविष्कार हुआ था और उससे ही क्या है, दुनिया आज के दिन जो है जगमगा रही है। यह केवल थॉमस अल्वा एडिसन का कमाल था। फेलियर हुआ लेकिन उसने अपना सतत प्रयास करना नहीं छोड़ा और तब तक वो जुटा रहा जब तक कि उसको मंजिल न मिल गई, जब तक वह क्या है बल्ब का निर्माण नहीं कर लिया। तो बेटा इन बातों को ध्यान रखेंगे और बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करेंगे, अपना शिखर पर पहुंचेंगे। सफलता के यही जो मंत्र हैं अपने जीवन में कारगर होंगे, हम इसी से सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो हमको आज लगता है कि इस video को जो देख रहे हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर करेंगे कि dr Surya Prakash ने आज सफलता के मंत्र के बारे में बताया है, उसको खूब आत्मसात करें, जीवन में उतारें और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। जय भारत, जय देश।